Attention deficit hyperactivity disorder, अब जैसे नाम से ज़ाहिर है कि ये अटेंशन डेफिसिट की बात कर रहा है, यानी कि अटेंशन के कम होने की बात हम कर रहे हैं। तो ये जो डिसऑर्डर है ये एक हमें अक्सर क्लासरूम्स में, अपने घर के अंदर, अपने सराउंडिंग्स में नज़र आ रहा होता है। कुछ बच्चे बड़े बेचैन किस्म के होते हैं, एक जगह पे बैठ नहीं सकते, हर एक को जब बैठेंगे तो डिस्टर्ब कर रहे होते हैं, शोर मचा रहे होते हैं, चीज़ें तोड़ रहे होते हैं, या इस तरह की हम अक्सर अपने इर्द गिर्द जब इस तरह के बच्चे देखते हैं तो बेसिकली ये बच्चे आम बच्चों से इनका जो एग्रेशन लेवल है वो ज़्यादा होता है और इनका अटेंशन स्पैन जो है वो काफ़ी कम होता है किसी भी एक्टिविटी में, तो इसलिए इसको अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर कहा जाता है। और क्लास में जब बच्चे जो हैं ये एक्टिविटीज़ को प्रोलॉन्ग नहीं करते, पाँच मिनट के लिए लेक्चर सुनेंगे, उसके बाद इनका तवज्जो जो है वो इधर उधर हो जाती है, या किसी का कान खींचेंगे, किसी को टांग मारेंगे, या बच्चों को उनकी बुक्स जो है वो छीन के किसी की फाड़ देंगे, एक तरफ से इनको टीचर हटाती है तो ये दूसरी एक्टिविटी में बिज़ी हो जाते हैं, तो पूरी क्लास में के अंदर ये जो है ये डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हैं। तो बेसिकली इनका माइंड जो है वो बड़ा, इनको जो इनके अंदर आ रहे होते हैं मैसेजेस इनकी बॉडी को बड़े ही शार्प मैसेजेस आ रहे होते हैं, यानी माइंड जो है वो इनको फ़ौरन एक क्विक एक्शन के लिए तैयार कर रहा होता है। तो ये चीज़ें जो हैं ये काफ़ी इन बच्चों के लिए बेसिकली एक्टिविटी के अंदर इनका इंटरेस्ट भी होना ज़रूरी है, और इनको जो है इनकी अगर एक्स्ट्रा एनर्जी है तो उसको यूटिलाइज़ करने की भी बड़ी ज़रूरत होती है। जब आप इनको इनकी पसंदीदा एक्टिविटी में भी बिज़ी करते हैं, बाज़ औक़ात आपने देखा है, तो फिर भी इनका अटेंशन स्पैन बहुत कम होता है। तो हमें इस सूरत हाल में इस इन बच्चों को पनिश नहीं करना चाहिए और ना ही इनके साथ कोई सख्ती का माहौल रखना चाहिए। तुमने ये चीज़, हम क्या करते हैं, एक ज़रा सा ग्लास किसी बच्चे से टूट टूटता है तो हम एक ठा थप्पड़ उसके मुंह के ऊपर लगाते हैं, जबकि उससे बच्चा जो है एक तो उसका कॉन्फिडेंस लो हो जाता है, दूसरे नंबर पे वो फिर लोगों के सामने अपने आप को उस तरह से एक्सप्रेस नहीं कर पाता, और ख़ास तौर पे किसी मेहमान के सामने और ख़ास तौर पे उसके बहन भाइयों के सामने, कज़न्स के सामने और किसी के सामने आप कभी भी अपने बच्चे को जो है उसकी इस तरह की गलती कि उसने चीज़ तोड़ दी या टूट गई उससे या कोई इस तरह का प्रॉब्लम हो गया, तो कभी भी आप अपने बच्चे को जो है दूसरों के सामने इंसल्ट ना करें, वरना बच्चे वो बात जहन में रख लेते हैं उस इंसल्ट को और उसका गुस्सा निकालते हैं वो किसी चीज़ को नेक्स्ट तोड़ने के बाद। आपका मोबाइल टूट जाएगा, आपकी पसंदीदा चीज़ फट जाएगी। इवन सबसे पहले बच्चे ये देखते हैं कि अगर आप कहीं जॉब करते हैं तो आपकी जो फाइल्स होती हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं आपके लिए। तो इस तरह का बच्चा जिसका अटेंशन डेफिसिट प्रॉब्लम है वो एक बेचैन किस्म का बच्चा होगा। तो अगर आप उसको उसकी बेचैनी की सज़ा देंगे बार बार तो वो सबसे पहले आपकी जो पर्सनल चीज़ें जिसमें आपकी वो देखता है कि आप बड़े सेंसिटिव हैं अपने काम के मामले में, तो वो आपकी चीज़ें जो है वो ख़राब होना शुरू हो जाएंगी इन बच्चों के हाथों में। तो बेसिकली।
ये ज़ाहिर अपने पेरेंट्स के साथ बदतमीज़ी नहीं कर सकते, लेकिन फिर अपना रिवेंज जो है ये इस तरह से निकालते हैं। तो ऐसे बच्चों को स्टडी करने की ज़रूरत है। क्या हर ये बच्चे जो हैं इनका अटेंशन स्पैन अगर कम है तो बेसिकली आप इनके अटेंशन स्पैन के लिए कोई फ़िज़िकल एक्टिविटी ढूंढें, जॉगिंग, उसमें अगर इंटरेस्ट नहीं तो फ़ुटबॉल, क्रिकेट, इसी तरह से और स्विमिंग बड़ी अच्छी इनके लिए एक्सरसाइज होती है, जिससे इनका माइंड जो है, नर्वस सिस्टम जो है वो काफ़ी रिलैक्स होता है जब आप इनको इस तरह की एक्टिविटीज़ में बिज़ी करते हैं। तो अटेंशन को स्पैन बेहतर करने के लिए पहले बेसिकली तो इंटरेस्ट डेवलप होना चाहिए और फिर इनके ऊपर अटेंशन फोकस करनी चाहिए। क्लास में भी ऐसे बच्चों को बार बार आप इनसे क्वेश्चन पूछें, इनके लिए क्लैप करवाएं, इनके लिए इनको रीइंफोर्स करें, तो इनकी काफ़ी ज़्यादा जो अटेंशन है वो उसकी तरफ आना शुरू हो जाती है, इंटरेस्ट इनका डेवलप होना शुरू हो जाता है। हम हमने अक्सर बच्चों को देखा है, लोगों को भी आपने देखा है कि जब वो बैठे होते हैं तो टांग हिला रहे होते हैं, मुसलसल टांग हिला रहे होते हैं। तो वो बेसिकली इम्पल्स जो आ रहा होता है माइंड से, वो उनको कह रहा होता है कि बस अभी इधर से ये अभी उठ जाओ, अभी ये आपके साथ बैठे हैं तो एक काम कर रहे हैं तो एक हाथ इधर बढ़ाया, अभी खा रहे हैं तो साथ दूसरे से किताब पकड़ ली, दूसरा काम तीसरा भी साथ ही पकड़ लिया। ये इन बच्चों की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम नज़र आ रही होती है कि एक वक्त में ये मल्टीपल चीज़ें करने की कोशिश कर रहे होते हैं, क्योंकि इनकी आ, इनकी जो प्रॉब्लम है वो ये है कि इनका आ, जो अटेंशन है वो काफ़ी ज़्यादा जो है एक मरकज़ के ऊपर फोकस करने में इनको बड़ा प्रॉब्लम आ रहा होता है। तो हमें कुछ थोड़ी सी, कोई ये बहुत ज़्यादा इतना सीवियर किस्म का प्रॉब्लम नहीं है कि जिसके लिए हमें ख़ास तौर पे डॉक्टर्स के पास जाना पड़े। हाँ, ये अटेंशन डेफिसिट जब सीवियर हो जाता है तो फिर इनके नर्व्स को रिलैक्स करने के लिए एक नर्व रिलैक्सेंट जो है वो डॉक्टर की तरफ से मिलता है कि जी इनको कुछ टाइम के लिए, पंद्रह दिन के लिए इनके नर्व्स जो है वो रिलैक्स किए जाने चाहिए। जब ये बहुत हाइपर हो जाते हैं या बहुत अग्रेसिव हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा जो है ये पेरेंट्स के लिए प्रॉब्लमेटिक हो जाते हैं, तो फिर कुछ टाइम के लिए इनके लिए इस तरह की चीज़ें एडवाइस की जाती हैं। लेकिन जनरली आपने इनको घर में बहुत ज़्यादा अटेंशन दे के इनकी हैबिट्स जो हैं उसको इम्प्रूव करना है।